Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। क्या आप Delhi में एक रोमांचक खोज पर जाना चाहेंगे? ये कहानी आपको Delhi के Hauz Khas इलाके में एक बगीचे, एक पुराने मदरसे, एक मस्जिद और कुछ मकबरों के माध्यम से एक ऐसी ही खोज पर लेकर जाएगी। कहानी का शीर्षक है Hauz Khas, झील के किनारे एक मदरसा। Original story Hauz Khas, a school by the lake by Pratham Books. कहानी लिखी है Sudeshna Shome Ghosh और Tilottama Shome. चित्रांकन Shivam Choudhary, हिंदी में अनुवाद Pooja Bahanwal, कहानी का वाचन Asawari Doshi. क्या आप एक रोमांचक खोज पर चलना चाहेंगे? आप पाएंगे एक मस्जिद, कुछ मकबरे, एक बगीचा और एक बहुत पुराना मदरसा। ये सब आपको कहाँ मिलेगा? भारत की राजधानी Delhi के Hauz Khas में। आधुनिक महानगर Delhi को घेरे हुए है वो सात शहर जो उसके अतीत से जुड़े हैं। ये सात शहर थे किला राय पिथौरा, मेहरौली, सीरी, तुगलकाबाद, फिरोजाबाद, दीन पनाह और शाहजहानाबाद। यदि आप ध्यान से देखें तो Delhi के कई इलाके किसी किले, महल या मकबरे के खंडरों पर खड़े हैं। सीरी Delhi का दूसरा किले से घिरा हुआ शहर था जिसे अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था। Hauz Khas सीरी के करीब था। Hauz Khas में खास क्या है? हौज का अर्थ है जलाशय, खास का अर्थ है विशेष या महत्वपूर्ण। Hauz Khas ईस्वी सन बारह सौ पंचानवे में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनवाया गया था। इसमें सीरी शहर के लिए वर्षा का जल इकट्ठा किया जाता था। खिलजी के बाद ये जलाशय मानो गुमनामी में चला गया, जब तक कि ईस्वी सन तेरह सौ बावन में एक और शासक फिरोज शाह तुगलक का Delhi पर शासनकाल आरंभ हुआ। Hauz Khas झील के आसपास बहुत से पक्षी जैसे मोरनी, गुच्छेदार चिड़िया, धनेश, फुलसुंगनी, ढेलरा, तोता, हुदहुद, नीलकंठ, गुगरल और बगुले देखे जा सकते हैं। वातावरण पक्षियों की आवाजों से गूंज उठता है।
फिरोज शाह तुगलक को नई चीज़ों का निर्माण करना और पुरानी संरचनाओं को सहेजना बेहद पसंद था। उन्होंने कई अस्पतालों, सरायों, नहरों, पुलों और महलों का निर्माण किया। उन्होंने Hauz Khas जलाशय को खुदवाकर दोबारा पानी से भरवाया। फिरोज शाह ने कई पाठशालाएँ भी बनवाई जिन्हें मदरसा कहा जाता था। उन्होंने Hauz Khas में भी एक मदरसे का निर्माण करवाया। आपको क्या लगता है कि 700 साल पहले School कैसे दिखते होंगे? क्या वे उन स्कूलों की तरह दिखते होंगे जिनमें आप पढ़ते हैं? फिरोज शाह को वास्तुकार शासक कहा जाता था। वो फिरोजाबाद के किले वाले शहर से शासन किया करता था। चलिए उस मदरसे की ओर चले जिसे फिरोज शाह ने बनवाया था। यहाँ छात्र कुरान पढ़ते थे, जो मुसलमानों का पवित्र धर्म ग्रंथ है। वो खगोल शास्त्र, इतिहास, गणित, चिकित्सा और सुलेख जैसे विषयों का भी पठन पाठन करते थे। पहले ये दो मंजिला इमारत हुआ करती थी। मदरसे की ऊपरी मंजिल अब मौजूद नहीं है। आप केवल छत के साथ लगी रेलिंग ही देख सकते हैं। दूर दूर से छात्र यहाँ पढ़ने आया करते थे। प्रसिद्ध सूफी कवि मौलाना जलालुद्दीन रूमी यहाँ पढ़ाया करते थे। भवन के भूतल पर छोटे छोटे कमरे हैं। छात्र यहाँ रहा करते थे। आप अभी भी उन पटनियों को देख सकते हैं जहाँ वो अपनी किताबें और अन्य वस्तुएँ रखा करते थे। ये तीन गुंबदों वाला एक विशाल कक्ष है जिसे मजलिस खाना या सभा भवन भी कहते हैं। यहाँ कक्षाएँ ली जाती थी। Hauz Khas मदरसा तुगलकी वास्तुकला का एक नमूना है। इसके दरवाजे जो कि पत्थरों के स्तंभ है, उनके ऊपर बने मेहराब इस बात का उदाहरण है। फिर ढके हुए छज्जों वाले बरामदे हैं जिन्हें झरोखा कहा जाता है। बारिश हो या धूप, इन झरोखों ने हमेशा पनाह दी है। क्या आप प्रकृति से घिरे ऐसे स्थान पर अध्ययन करना पसंद नहीं करेंगे जहाँ पक्षियों की चहचहाहट हो और शायद झील में तैरने का भी मौका मिले? झरोखे और छज्जे दोनों प्राचीन वास्तुकला के तत्व है। छज्जे भी ऐसी संरचनाएँ हैं जो छाया प्रदान करती है। मदरसे के अलावा Hauz Khas की एक और खासियत है घरों में बने हुए मकबरे। चलिए चलते हैं फिरोज शाह तुगलक के मकबरे की ओर। ये गुंबद वाला एक बड़ा कक्ष है जो उन्होंने मरने से पहले बनवाया था। मकबरे की दीवारें चूना पत्थर के प्लास्टर से बनी है। दीवारों पर काले धब्बे हैं। ये कवक या फफूंदी है जो सालों से दीवारों पर नजरअंदाज किए जाने के कारण जमा हो गई है।
इससे पहले कि आप फिरोज शाह तुगलक के मकबरे में कदम रखें, आपको बाहर उस संरचना के घेरे हुए कुछ रेलिंग दिखाई देंगी। ये सांची में प्राचीन बौद्ध स्थल पर मौजूद रेलिंग से मिलती जुलती है। फिरोज शाह ने कला और वास्तुकला की पुरानी शैलियों पर बहुत ध्यान दिया और उनका उपयोग अपनी इमारतों में किया। छत एक उल्टे कटोरे के समान है, जिस पर आठ कोणों का एक सितारा बना हुआ है। तारे की रेखाओं के बीच कुछ लिखा हुआ है, वो कुरान की पंक्तियाँ हैं। इसी तरह की पंक्तियाँ दरवाजों के ऊपर मेहराब पर भी लिखी गई है। ऐसा माना जाता है कि ये बारीक कलाकारी मकबरे के बाद के दौर में करवाई गई थी। गुंबद के नीचे चार अज्ञात कब्रें हैं। बीच वाली कब्र फिरोज शाह की कही जाती है। क्या आप गुप्त मार्गों को देख सकते हैं? जी हाँ, मकबरे के दो दरवाजे हैं जो अगले कमरे की कक्षाओं में गुप्त मार्ग द्वारा खुलते हैं। गुप्त मार्ग एक दूसरे के समकोण पर है और कक्षा से प्रवेश करने वाला कोई भी व्यक्ति ये नहीं देख सकता कि दूसरी तरफ कौन है। Hauz Khas परिसर में एक मस्जिद भी है। ये झील के बिल्कुल सामने है। इसके दोनों तरफ सममित सीढ़ियां हैं जो एक मेहराब की ओर जाती है। अधिकांश मकबरों और मस्जिदों में पश्चिमी दीवार को बंद कर दिया जाता है। उस दीवार पर एक आले का डिज़ाइन बनाया जाता है और सजाया जाता है ताकि लोगों को ये पता चले कि नमाज अदा करते समय उन्हें उस तरफ मुंह करना है। इस आले को मेहराब कहा जाता है और इस मस्जिद की मुख्य मेहराब कलाकृतियों वाली एक खिड़की है। बगीचे में कुछ और कब्रें भी है। ऐसा माना जाता है कि ये कब्रें मदरसे में पढ़ाने वाले शिक्षकों की है। आपको क्या लगता है, फिरोज शाह तुगलक के बाद Hauz Khas का क्या हुआ? ईस्वी सन तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर नामक एक तुर्क मंगोल राजा ने Delhi पर हमला किया। उसने Hauz Khas में शिविर लगाया। एक शांतिपूर्ण मदरसे और सुंदर बगीचे से ये सैनिकों के लिए एक शिविर स्थल बन गया। तैमूर ने लिखा, बारिश में ये जलाशय पानी से भर जाता है और पूरे साल लोगों की पानी की ज़रूरतों को पूरा करता है। आज का Hauz Khas एक व्यस्त क्षेत्र है। लोग यहाँ के बाजारों में खरीदारी करने और खाना खाने आते हैं। वो यहाँ डियर पार्क में टहलते हैं। अनायास ही वे समय की परतों को हटाते हुए अतीत में पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें अनुभवी शिक्षकों के पाठ और छात्रों के उन्हें दोहराने के स्वर सुनाई देने लगते हैं। उन्हें झील से चलती ठंडी बयार का एहसास होने लगता है, जो एक सुल्तान की अंतिम आरामगाह की ओर बहती हुई जान पड़ती है। इतिहास की स्मृतियां तो यहाँ के चप्पे चप्पे पर बिखरी हुई है।
तो और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।